Hi, welcome back to Bright Pharma. आज एक हम बहुत ही इम्पोर्टेंट बात पे डिस्कशन करने वाले हैं। जो M S B T के एग्ज़ाम हो रहे हैं आपके मॉक टेस्ट या फिर मेन टेस्ट, तो क्या उसमें माइक ऑन रहेगा, क्या हम हेडफोन यूज़ कर सकते हैं? इस तरह के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो मुझसे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने पूछे थे, सब्सक्राइबर्स ने पूछे थे। तो उसका जवाब क्या होगा? क्या सच में आपका माइक ऑन रहेगा या फिर क्या आप हेडफोन यूज़ कर सकते हैं? आ, क्या आप धीरे धीरे क्वेश्चन को पढ़ सकते हैं, मतलब स्लो वॉइस में पढ़ सकते हैं? तो इन सारे क्वेश्चन के आंसर हम इस वीडियो में से जानने वाले हैं। तो इसका आंसर है हाँ, आपका माइक ऑन रहेगा, क्योंकि अगर आपने अब तक M S B T की एग्ज़ाम की एप्लीकेशन इंस्टॉल कर ली होगी तो आपको उसके लिए जब आप इंस्टॉल करने के बाद उसे लॉगिन करने के लिए स्टार्ट करेंगे तो आपको परमिशन पूछेगा एप्लीकेशन कि ऑडियो रिकॉर्ड करना है, परमिशन अलाउ कीजिए। जब तक आप अलाउ ही नहीं करेंगे तब तक आपकी एप्लीकेशन स्टार्ट ही नहीं होगी, आप लॉगिन नहीं कर पाएंगे और अपना एग्ज़ाम स्टार्ट भी नहीं कर पाएंगे। तो इसका मतलब है माइक ऑन रहेगा। सेकंड क्वेश्चन is, क्या आप हेडफोन लगा के अपनी एग्ज़ाम दे सकते हैं? तो उसका आंसर है नो। हेडफोन लगा के एग्ज़ाम क्यों नहीं दे सकते? क्योंकि इससे क्या पता चलेगा, जो प्रॉक्टोरिंग करने वाले इन्विजिलेटर होते हैं तो उन्हें ये लगेगा कि आप हेडफोन लगाकर किसी और को क्वेश्चन पूछ रहे हैं और वो आपको आंसर दे रहा है। तो ये प्रैक्टिस बिल्कुल भी नहीं चलेगी, क्योंकि इन्विजिलेटर आप पे पूरी तरह से ध्यान रखने वाले हैं। तो माइक ऑन रहेगा और हेडफोन भी आप नहीं लगा सकते। सो वाई, आप क्यों हेडफोन नहीं लगा सकते? आपका माइक ऑन रहेगा, ये तो है पहला रीज़न कि आपका माइक माइक ऑन रहेगा। आप जब भी किसी से बात करेंगे तो पता चल जाएगा। आप एग्ज़ाम दे रहे हैं तो हेडफोन लगा के बैठेंगे क्यों? क्योंकि अगर आपको किसी से पूछना है तो ही हेडफोन का यूज़ होगा। ऐसा तो कोई करेगा नहीं कि एग्ज़ाम भी दे रहे हैं और कोई गाने भी सुन रहा है साइमल्टेनियसली, ऐसा होगा नहीं। अगर आप किसी से पूछ रहे हैं तो माइक ऑन रहेगा, आप जो भी बोलेंगे वो उसमें रिकॉर्ड हो जाएगा। तो प्लीज़ किसी से पूछ के एग्ज़ाम देने की कोशिश बिल्कुल ना करें, क्योंकि उसमें आपका ही लॉस है, माल प्रैक्टिस रजिस्टर हो सकती है आपके अगेंस्ट। और जो वार्निंग नंबर सेवन है उसमें क्लियरली मेंशन किया हुआ है, अगर आप किसी से बात करते दिखे तो आपके ऊपर वार्निंग मैसेजेस आ सकते हैं और आपके ऊपर माल प्रैक्टिस भी रजिस्टर हो सकती है। तो ये थे रीज़न्स कि आपका माइक ऑन रहेगा और आप क्यों हेडफोन नहीं लगाकर बात कर सकते। हमारे एक सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा भी था कि मैम क्या हम स्लो वॉइस में, मतलब धीमी वॉइस में क्वेश्चन रीड कर सकते हैं क्या? अगर आप एक आध बार क्वेश्चन रीड कर रहे हैं तो it's okay, लेकिन अगर आप पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर रीड कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप किसी से क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो ऐसी प्रैक्टिस बिल्कुल भी ना करें, फेयर मैनर में एग्ज़ाम दीजिए और हेडफोन यूज़ नहीं करना है, माइक आपका ऑन रहेगा तो इस बात को भी ध्यान में रखिए और उसी तरह से एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कीजिए। आपका मॉक टेस्ट होने वाला है आज, उसके लिए आपको बेस्ट ऑफ लक और मेन टेस्ट के लिए भी बेस्ट ऑफ लक।